नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज़ निकल कर सामने आई है। तो क्या है ये न्यूज़, आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, elon musk ki company ने 8 जनवरी 2021 को भारत में एंट्री कर ली है। रविवार को space x ने ऐसा कमाल कर कर दिखाया है कि भारत के 104 सैटेलाइट लॉन्च करने के वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड ISRO ने 15 फरवरी 2017 को बनाया था। अब ये रिकॉर्ड space x के नाम हो गया है। space x ने एक सौ सैटेलाइट लॉन्च कर कर सबको हैरान कर दिया है। ये एक सौ सैटेलाइट फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च की गई है और इस मिशन का नाम ट्रांसपोर्टर वन था। ये मिशन फ्लोरिडा के कैप कैनवेरल से भारतीय टाइम के अकॉर्डिंग आठ इकतीस पर लॉन्च किया गया था। elon musk ki company satellite को लॉन्च करने के 10 लाख डॉलर लेती है। वैसे ये मिशन पिछले साल दिसंबर में होना था, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से इसे डिले कर दिया गया। इसके बाद यह मिशन शनिवार को लॉन्च होने की बात हो रही थी, लेकिन मौसम ख़राब होने की वजह से ये लॉन्च डिले कर दिया गया और फिर फाइनली इस मिशन को रविवार को किया गया। ये अप्रोक्सीमेटली इंडियन टाइम के आठ इकतीस पर लॉन्च हुआ था। space x के रॉकेट ने भारत के ऊपर से उड़ान भरी। ISRO ने बेंगलोर में इसके सिग्नल ट्रैक किए थे। सैटेलाइट लॉन्च करने का ये प्रोग्राम लगभग 90 मिनट तक चला। space x का कहना है कि इस सैटेलाइट की मदद से 2021 तक ग्लोबल ब्रॉडबैंड इंटरनेट की सुविधा देंगे। elon musk अंतरिक्ष में अपनी योजना को लेकर बहुत ज़्यादा उत्सुक रहते हैं। पिछले साल एक प्रोग्राम में उन्होंने कहा था कि वो मंगल ग्रह पर जाना चाहते हैं। इसकी उम्मीद लगभग 70 प्रतिशत है। elon musk का कहना है कि हम कई बार सफल हो चुके हैं, इससे वह बहुत बेताब हैं। वो मंगल ग्रह पर जाना चाहते हैं, लेकिन उनका कहना है कि वहाँ मरने की आशंका पृथ्वी से बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी वह मंगल ग्रह पर जाना चाहते हैं। ISRO के बाद space x पहली कंपनी बनी है जिसने एक सौ सैटेलाइट लॉन्च कर कर रिकॉर्ड बनाया है और कहा है कि वो किसी से कम नहीं। Thanks for watching this.